Hello everyone, welcome to my channel online GS by diwakar. यहाँ पर देखिए हम लोग कल RPSC का फर्स्ट पार्ट सॉल्व किए थे पेपर वन का, तो उसमें कुछ गलतियाँ रह गई थी। उन गलतियों को पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं किन प्रश्नों में गलतियाँ थीं, ठीक, क्योंकि कुछ गलतियाँ हो जाती हैं और ये ह्यूमन एरर है कि जल्दी जल्दी में थोड़ा सा बताने की वजह से टोटल सेवेंटी वन तो ठीक। तो यहाँ पे हमने जो आपका पहला प्रश्न इसमें देखिए कुछ प्रश्न हैं जिनकी गलतियाँ थीं। ये GEOGRAPHY का RPSC का फर्स्ट पेपर का सॉल्व है, इसमें सेवेंटी वन प्रश्न हम लोगों ने देखे थे। तो जो गलतियाँ हैं जिन प्रश्नों में हमने दोबारा चेक किया तो क्वेश्चन नंबर वन में आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक। उसके बाद आपका सिक्स में है, फिर ट्वेंटी फाइव में, ये थोड़ा सा यहाँ पे क्योंकि जो सोर्स हमने यहाँ पे देखा था उस सोर्स के अकॉर्डिंग तो सही है, लेकिन फ़िलहाल उन चारों विकल्पों में बड़ा कन्फ्यूजन आगे हम लोग देखेंगे। और फोर्टी टू में हमने बताया था ब्रिटिश एंड ब्रिटिश सीज जो है ये स्टाम्प का है, तो ये स्टाम्प का नहीं बल्कि मैकिंडर का है। उसमें हमने देखिए कमेंट में फर्स्ट वीडियो में ये अपडेट कर दिया। और सेवेंटी वन में हमने ये आपका बताया था स्पीड सॉरी टोम्बोलो बताया, जबकि टोम्बोलो चूँकि वहाँ पे हमने प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से वो ध्यान नहीं दिया था, तो टोम्बोलो ये वाला जो पार्ट है वो टोम्बोलो बोला जाता है, जबकि इसमें बोला गया था कि ये खुले प्रवाह में बोल रहा है किसी खाड़ी में, तो ये आपका खुले प्रवाह में किसी खाड़ी में हो जाएगा तो ये स्पीड हो जाएगी, यानी एक प्रकार से इसे क्या बोलते हैं, जिह्वा बोलते हैं, ठीक। तो चलिए यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न लेते हैं, जहाँ जहाँ पे त्रुटियाँ पहले उसको देख लेते हैं, ठीक। इसके बावजूद भी यदि किसी प्रश्न में त्रुटि हो जाती है, रह जाती है, जब ऑफिशियल की आएगा तो उसमें अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे पहला देख लेते हैं कि जो रास्टर फाइल फॉर्मेट हमने बताया था, एस बी जी भी ये ग्राफिक्स का फॉर्मेट होता है, लेकिन जो रास्टर फाइल डेटा है ये ग्राफिक्स में नहीं होता है। तो ग्राफिक्स में जो रहता है ये आपका वेक्टर डेटा होता है, ठीक। तो एस बी जी जो है ये स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक्स इसका पूरा ये होता है। ई सी डब्ल्यू जो है ये आपका रास्टर फाइल फॉर्मेट है। यहाँ पर देखिए हमने इंक्लूड भी कर रखा है, इसमें एक जो सर्च करके मैंने इसमें इंक्लूड कर रखा है उसको आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोग ये देखिए कि यहाँ पे स्पष्ट लिखा गया है scalable vector graphics file is a vector image file format. तो चूँकि कल हमने ये बहुत ज़्यादा इसका डिटेल चेक नहीं किया पाता था, चूँकि लेट मिला और आप लोगों को आंसर की का भी बड़ा इशू था, काफ़ी फ़ोन आ रहे थे, इसलिए थोड़ा सा ये इसमें ध्यान नहीं दिया गया। तो मान लीजिए जो भी गलतियाँ हैं इसमें वो यहाँ पे सुधार दिया जा रहा है। एक तो ये एस बी जी तो पहले का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाए, क्योंकि इसमें पूछा है कि रास्टर फाइल फॉर्मेट कौन सा नहीं है। अब यहाँ से आप देख लीजिए जो हमने आपको बताया था ई सी डब्ल्यू के बारे में, तो यहाँ पे देखिए आर्क जी आई एस की साइट से ये लिया गया। यहाँ पे देखिए तो ये आपका ऑथेंटिक साइट है और जी I S जो है ये एक आपका सॉफ्टवेयर ही है जी I S का। तो इसमें देखिए ई सी डब्ल्यू जो है इन्हेंस्ड कंप्रेस्ड वेवलेट दिया है, ये N IRDAS E R mapping property is available. ये आपका जो है देखिए यहाँ पे similar to J P E G two hundred two thousand, ठीक। तो ये रास्टर डेटा के अंतर्गत ये शामिल किया जाता है। तो यहाँ से ये चीज़ें आप देख सकते हैं। उसके बाद चलिए हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो रंग यहाँ पे हुआ है। तो पहले प्रश्न का जो राइट आंसर क्या हो जाएगा वो हो जाएगा डी विकल्प, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने बताया था। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में I think हमने आप लोगों को इसमें आप चेक कर लीजिएगा, इसमें शायद बताया था कि ये विकल्प है, जबकि यहाँ पे राइट आंसर जो है प्रथम चतुर्थक वाला हो जाएगा, यानी सिक्स का जो है थ्री विकल्प हो जाएगा। ये सही नहीं इसमें दिया गया कि कौन सा सही नहीं है, तो थर्ड नंबर यहाँ पे ये सही नहीं होगा। उसके बाद देखिए थर्ड के बाद हम लोग आ जाते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर पे, और यहाँ पे आपका जो ट्वेंटी थ्री हो गया, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव। अब इसमें देखिए इसके लिए भी हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया है। तो इसमें जो ऑब्जर्वेशन होता है ये भी प्राइमरी डेटा में आता है, प्रश्नावली भी आती है, साक्षात्कार भी है, और सेंसस को भी कई जगह प्राइमरी डेटा के रूप में यूज किया जाता है। जबकि ऑब्जर्वेशन में ये देखा जाता है, जैसे मान लीजिए आप कहीं गए हैं वहाँ ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं तो ठीक है, वो प्राइमरी डेटा में आएगा। लेकिन जब आप किसी के द्वारा बनाए गए कोई मान लीजिए किसी के द्वारा बनाए गए डेटा है उसको आप देख के अपने डेटा उससे कलेक्ट कर रहे हैं तो वो ऑब्जर्व जो ऑब्जर्वेशन होगा वो सेकेंडरी डेटा में आ जाएगा, ठीक। तो फ़िलहाल यहाँ पे आपको सोर्स अवेलेबल करा दिया जा रहा है, एन सी ई आर टी का सोर्स है। यहाँ पे देखिए एक तो आपका यहाँ पे दिया गया है कि census data is a primary data because it is the official process of methodically collection information about a certain topic in specific time period, ठीक। तो ये तो आपका हो जाता है प्राइमरी सोर्स, यहाँ पे एक दिया गया है। दूसरा जो सोर्स आपको यहाँ पे देखिए एन सी ई आर टी का जो सोर्स आप देख लीजिए, एन सी ई आर टी में लिखा है कि primary data based on first hand information survey, और यहाँ पे देखिए प्रश्न जो है कि is census data primary, is census data primary data. तो यहाँ पे देखिए लिखा है primary data is based on first hand information survey can done by personal interview, यानी कि जो प्राइमरी डेटा होता है ये फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन होता है, और ये कैसे कलेक्ट होता है, पर्सनल इंटरव्यू से, मेल से, क्वेश्चनायर से, टेलीफोन से, ठीक। Census covered Every individual oblique unit belonging to the population, और इसमें पर्सनल रिकॉर्ड की ऑब्लिक सेंसस लिखा गया है। तो यहाँ पे यदि हम देखें तो एक हद तक ये आपका सही है। और कहाँ से हमने लिया है कि सेंसस ये covering every individual belonging to the population N C R T से हमने लिया गया है, ठीक। तो यहाँ से आप ये भी कर सकते हैं कि जो सेंसस है वो भी आपका क्या है कि प्राइमरी डेटा के अंतर्गत आएगा, ठीक। नेक्स्ट आपको यहाँ पे नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जो दिया गया है कि यहाँ पे आपका व्यक्ति प्रलेख यानी पर्सनल व्यक्तिगत प्रलेख हो गया। उसके बाद यहाँ पे अवलोकन है, प्रश्नावली साक्षात्कार है। तो आपका जो ऑब्जर्वेशन और पर्सनल इंटरव्यू इसी में कंफ्यूजन है, ठीक। तो यहाँ पे जो ज़्यादा सही लग रहा है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं सेंसस को। तो 25 का जो है फोर आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद देखिए जो आपका प्रश्न है वो है 42 नंबर। तो 42 में देखिए यहाँ पे हमने आपको बताया था, जो वीडियो में बताया था, Britain and the British sea, ये आपका किसकी मैकिंडर की है, आप मैकिंडर पढ़ेंगे और ये हमने कराया भी आप लोगों को। तो चूँकि ये मानवीय भूल की वजह से इसमें आप लोगों का सॉल्व कराने में थोड़ा सा ये गलतियाँ हो गई हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम लोग सेवेंटी वन पे, ठीक। तो सेवेंटी वन में जो हमने आपसे बोला अभी कि तटीय प्रवाह के द्वारा खुले जल या खाड़ी में बनाया जाने वाला संकरा या उंगलीनुमा बालुका या तटबंध। यहाँ देखिए जो ये तटबंध की बात कर रहा है तो ये उंगलीनुमा तटबंध है, जबकि टोम्बोलो क्या होता है, टोम्बोलो ये मान लीजिए आपका क्या है, द्वीप है, और यहाँ से यदि मुख्य भूमि से कोई यहाँ पे ये जुड़ाव है तो ये टोम्बोलो हो जाएगा, ठीक। जबकि ये आपका खुला अंगुलीनुमा जो है ये बालुका तटबंध है जिसका एक सिरा मुख्य भूमि से जुड़ा है, तो इसमें राइट आंसर आपका स्पीड हो जाएगा। क्लियर हुआ? सेवेंटी वन का जो है यहाँ पे फोर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब हम लोग सेवेंटी टू से यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सीप के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे देखिए सीप जो है केवल एक भुजा वाला बालुका स्तूप होता है। तो आप जानते हैं कि इस तरह से सूप का निर्माण, सीप का निर्माण होता है। उसके बाद है सर्क नाम से किसको जाना जाता है? तो ये सी डब्ल्यू एम जो है इसे सर्क नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे उच्च अक्षांशों में जो गहरी हिमनद करते हैं जिसमें समुद्री जल भर जाता है और जो समुद्री तट रेखा निर्मित करते हैं, तो इनको क्या बोला जाता है, इन्हें फियोर्ड बोला जाता है। क्योंकि जैसे आप कनाडा के तटों की बात कर लें, नॉर्वे का बात कर लें, तो वहाँ पे ये चीज़ें देखने को मिलती है, तो ये फियोर्ड तट इसे कहा जाता है, ठीक। तो ये जो है आप लोगों का सॉल्व करके यहाँ पे इसीलिए टिक लगा दिया गया है, और जिस प्रश्न में कहीं कोई कन्फ्यूजन है तो उसको यहाँ पे क्लियर कर दिया जा ही रहा है।
अगला हुआ गया जिसका निचले वायुमंडल में शुष्क वायु में कितना में प्रतिशत मान तीसरा सर्वाधिक है, वह कौन सा है? जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, ओजोन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, आर्गन है। तो ये वायुमंडल में शुष्क वायु की बात कर रहा है तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन मैक्सिमम पार्ट में है। उसके बाद जो इसका भाग आ जाता है वो आर्गन का आता है, ठीक। नेक्स्ट है वायुमंडलीय परतें जो एप्लेटन एपल्टन जो परत है वो एफ लेयर को बोला जाता है, तो इसमें एफ वन और एफ टू है, ठीक, इनको एपल्टन लेयर बोला जाता है। सेवेंटी सेवन में देखिए वायु अपवाह, अपवाह का मतलब होता है उतरना, ठीक, तो उतरने का मतलब यहाँ पे देखिए कि ठंडे एवं गर्म स्थान की वायु की ओर वायु का क्षैतिज गति, तो क्षैतिज गति नहीं बल्कि क्या होगा, अपवाह का मतलब होता है उतरना। तो ये जो है ढाल के सहारे ठंडी वायु की पर्वत शिखर से घाटी की ओर उतरना, ठीक, या आरोहण होना एक प्रकार से आप कह सकते हैं। जैसे उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में हवाओं का आरोहण होता है और वहाँ पे उच्च दाब जो है निर्मित हो जाता है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन दे रखा है सेवेंटी एट का, तो इसमें दिया है कि जलवायु एवं मौसम संबंधी समस्त परिवर्तन कहाँ होते हैं, तो आप लोग जानते हैं कि क्षोभ मंडल में ही जलवायु और मौसम संबंधी जितने भी परिवर्तन होते हैं कहाँ पे देखने को मिलते हैं, क्षोभ मंडल में। उसके बाद कारक जो सूर्यातप को प्रभावित नहीं करता है, तो सूर्यातप को देखिए पृथ्वी का घूर्णन, परिक्रमण, सूर्य की किरणों का झुकाव, ये सभी इसको प्रभावित करते हैं। लेकिन प्रचलित पवन का और सूर्य का या सूर्यातप का कोई विशेष यहाँ पे मतलब नहीं होता है। उसके बाद देखिए चक्रवात प्रतिचक्रवात में दे रहा है कि इसमें पवनों की दिशा के प्रारूप में असत्य कथन कौन सा है, गलत छांटना है। तो उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात में पवनों की दिशा घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत होती है, ये सही है। उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात में पवन की दिशा घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप होती है, अनुरूप नहीं बल्कि ये घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में होती है। दक्षिणी गोलार्ध में चक्रवात में पवनों की दिशा घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप होती है, ये सही है। उत्तरी गोलार्ध में प्रति चक्रवात में पवनों की दिशा घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप होती है। अब देखिए प्रति चक्रवात में उत्तरी गोलार्ध में पवनों की दिशा घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप होती है, जबकि चक्रवात में क्या होता है, इसके विपरीत होती है, ठीक। तो ये सत्य कथन है, इसमें जो सेकंड ऑप्शन है ये रंग हो जाएगा कि असत्य आपको ढूंढना है। नेक्स्ट आइए यहाँ पे देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट दिया है कि उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी के संबंध में कौन सा कथन गलत है। तो इसमें दिया है कि इस पेटी के निर्माण में तापमान महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस पेटी के ऊपर उच्चतल में न्यून वायुदाब विकसित होता है। तो यहाँ पे देखिए उच्च वायुदाब दिया ही है, तो यहाँ पे न्यून वायुदाब की बात ही नहीं आती। तो यहाँ पे दिया है कि कौन सा असत्य है गलत है, तो इसमें इन पेटियों के ऊपर उच्चतल में निम्न वायुदाब विकसित होता है।
ठीक, इंग्लिश वाला देख लेते हैं कि इसमें क्या दिया है कि low pressure develop in high latitude above the belt, और ये गतिजनित पेटियाँ होती हैं, या स्वच्छांश भी कहते हैं। तो यहाँ पे जो प्रेशर होता है वो हाई प्रेशर जनरेट होता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए 82 में 100 डिग्री सेंटी 100 डिग्री सेंटीग्रेड जो है इसको फ़ारेनहाइट में बदलेंगे 212 होता है ये। और नेक्स्ट यहाँ पे दो रखा है, नेक्स्ट 83 हम लोग देखें तो वार्षिक ताप परिसर की गणना की बात कर रहा है। तो इसमें देखिए वार्षिक ताप परिसर का मतलब ये होता है कि ये वार्षिक औसत ताप की बात कर रहा है। तो इसमें जो है एक वर्ष में सबसे गर्म एवं ठंडे महीने के औसत ताप के अंतर को ये वार्षिक तापांतर कहा जाता है। ठीक, यहाँ देखिए दिया है कि लो क्लाउड कौन सा है निचले मेघ के बारे में, तो पच्छाब मेघ है, मध्य कपासी है, स्तरीय कपासी, मध्य मध्य स्तरीय। तो इसमें जो स्तरीय कपासी है ये लो क्लाउड में हो जाएगा। निरपेक्ष आर्द्रता को प्रदर्शित करने की इकाई कौन सी है, तो ये निरपेक्ष आर्द्रता जो है प्रदर्शित की जाती है ग्राम प्रति घन मीटर में। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए दिया है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात में ठंडे वाताग्र के सहारे बनने वाले मेघ कौन से हैं, तो ठंडे वाताग्र के सहारे बनने वाले मेघ जो है कौन से, इसमें देखिए दिया है कि बहिरुष्ण यानी एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन भी इसके अंतर्गत आता है, यानी कि थंडर स्टॉर्म एक प्रकार से आप मान के चलिए। तो ये जो ठंडे वातावरण से बनता है, कपासी भी है, वर्षा ये कपासी वर्षी भी है, लेकिन थंडर स्टॉर्म वाले या जो एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन वाले हैं वो आपके कपासी वर्षी हैं। ठीक, उसके बाद देखिए हरितगृह गैस कौन सा नहीं है, तो इसमें आपका ऑक्सीजन हो जाता है, ये हरितगृह गैस नहीं है। और 88 में देखिए जो दे रखा है इसमें आपका हो जाएगा कि पवनों में से कौन सा जो है सहारा मरुस्थल से संबंधित है, तो ये हबूब हो जाएगा। एड्रियाटिक तट की जो ठंडी तेज हवा है, तो एड्रियाटिक तट की जो ठंडी तेज हवा है उसे क्या बोला जाता है, वो बोरा बोली जाती है। ठीक, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नाइन्टी नंबर में अंध महासागर यानी कि अटलांटिक महासागर का जो डीपेस्ट पॉइंट है कौन सा है, तो अंध महासागर का जो डीपेस्ट पॉइंट है वो आपका प्यूर्टो रिको जो गर्त है वही है, ट्रेंच है। विश्व में सर्वोत्तम ज्वार ये देखिए आपका यूजीसी का रिपीटेड है, फंडिक खाड़ी में आता है। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए सामान्यतः दीर्घ ज्वर एवं लघु ज्वर इनके मध्य जो अंतराल होता है यानी हाई टाइड यानी स्प्रिंग टाइड और नीप टाइड के बीच जो अंतराल होता है, नॉर्मल इंटरवल होता है, वो सेवन डेज का होता है। ठीक, कितने डेज का होता है ये, टोटल सेवन डेज का होता है। और कौन सी ठंडी धारा नहीं है, तो इसमें देखिए बेगुएला, हम्बोल्ट, फाकलैंड, इसका एक ट्रिक आप लोगों का ये है कि हम बोले बगुला केला क्यों फेंक रहा है, हम बोले बगुला केला क्यों फेंक रहा।
क्यों फेंक रहा, ठीक। तो इससे क्या होगा, हम बोले से हम बोल्ट हुई, ये ठंडी धारा है। बगुला से आपका बेंगुएला हो गया, के से आपका कनारी हो गया, ला से आपका लेब्राडोर हो गई, ठीक। और क्यों से आपका क्यूराइल हो गया, और ये आपका फेक से फाकलैंड हो गया। तो इसमें बेंगुएला, हम्बोल्ट और फाकलैंड ये तीनों क्या हो गई, ये ठंडी धारा का एक फार्मूला है, जो कि ब्राज़ील क्या है यहाँ पे गर्म जल धारा है, ठीक। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे आते हैं कोकोज कटक। तो कोकोज यदि द्वीप देता तो कहाँ पे है वो, हिंद महासागर में, जबकि कटक की बात किया है तो ये आपका कोकोज जो रीज है कहाँ पे, पैसिफिक ओशन में है। बृहद महाद्वीपीय मग्न तट हैं, यानी लार्जेस्ट कॉन्टिनेंटल शेल्फ कौन से हैं, तो लार्जेस्ट कॉन्टिनेंटल शेल्फ यहाँ पे आपका आर्कटिक महासागर के आसपास देखा जाता है। तो साइबेरिया का जो मग्न तट है ये उत्तरी सागर हो गया, साइबेरिया मग्न तट हो गया, ये काफ़ी चौड़ा मग्न तट यहाँ के हैं, ठीक। विकल्प के अनुसार राइट आंसर सी हो जाएगा। 96 देखिए, 96 में कि वह निम्नलिखित में से वह एक जो पूर्वी अंध महासागर की बेसिन में नहीं है, ठीक, यानी कि जो ईस्ट अटलांटिक बेसिन के अंतर्गत नहीं है, तो ईस्ट अटलांटिक बेसिन जो आपका यदि अंध महासागर आप बनाएंगे तो मान लीजिए ये वाला हो गया, तो इधर में देखिए कनारी आपका यहाँ पे है, लेब्राडोर बेसिन यहाँ पे है, स्पेनिश ही कनारी के बगल में ही है, केप वर्डे भी आपका यहाँ पे जस्ट नीचे है, ठीक, अटलांटिक का ही। और केप वर्डे बेसिन यही देखिए अभी आपका जीआईसी में पूछा था कि कहाँ पे ये लोकेटेड है, तो ये आपका अटलांटिक में है। तो यहाँ पे देखिए पूर्वी वाले पार्ट में आ जाते हैं कनारी, स्पेनिश, केप वर्डे, जबकि लेब्राडोर कहाँ पे उत्तरी पार्ट में यहाँ पे है, ठीक। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पूर्वी में नहीं है बेसिन, लेब्राडोर बेसिन ये आपका यहाँ पे पूर्वी में नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए उच्चता मितीय वक्र प्रदर्शित करता है महाद्वीपीय मग्न तट को, मग्न ढाल को, सागरी मैदान को, लवणता को। तो देखिए यहाँ पे मग्न तट, मग्न ढाल, महासागरी मैदान, इन तीनों को ये प्रदर्शित करता है। बहुत ज़्यादा गहराई में तो नहीं ये दिखा पाता, लेकिन फिर भी यहाँ पे गहराई में जो डीप सी प्लेन है, अबिसल प्लेन है, उसको ये दिखाता है। अल्बाट्रास पठार जो है कहाँ पे स्थित है, हिंद महासागर है, अटलांटिक है, प्रशांत है और अंटार्कटिका है। तो जो यहाँ पे अल्बाट्रास पठार है ये कहाँ पे स्थित है, इसका राइट आंसर हो जाएगा पैसिफिक ओशन में अल्बाट्रास। 99 में देखिए महासागरीय धारा जो उत्तरी अंध महासागरीय धाराओं की चक्रगति का भाग नहीं, यानी गायर का जो पार्ट नहीं है। देखिए टोटल जो महासागरीय धाराएं हैं उसमें चार गायर होते हैं, तो इन चार गायरों में जो उत्तरी अटलांटिक में है वो आपका एक गल्फ स्ट्रीम नामक गायर है, ये भी आपका गायर का ही एक रूप है, ठीक। तो इसमें दे रहा है कि कौन सा इस गायर का भाग नहीं है। अभी यदि आप देखेंगे तो गल्फ स्ट्रीम के धारा का गायर का जो रूप हो जाएगा, इसमें देखिए कनारी भी आ जाता है, इधर आपका नॉर्थ ड्रिफ्ट में आ जाता है, उत्तर विषुवती जो प्रवाह, विषुवती धारा प्रवाह है ये भी आपका इसमें आ जाता है। गल्फ स्ट्रीम हो गया, कनारी हो गया, उत्तर विषुवतीय धारा हो गया, जबकि लेब्राडोर इससे रिलेटेड नहीं गल्फ स्ट्रीम से, ये अलग से आपका ऊपर से आता है, ठंडी धारा है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा 99 का बी हो जाएगा लेब्राडोर। ठीक, हंड्रेड में देखिए इसमें दिया है कि मध्य अटलांटिक कटक का वह भाग जो विषुवत रेखा के उत्तर में स्थित है उसे क्या कहते हैं। यही वाला प्रश्न आपका डीएसएसबी में देखिए पूछा था कि इसके जो जस्ट उत्तर का जो पार्ट है उसे क्या बोलेंगे, चैलेंजर, डॉल्फिन, बालविच या रियो रियो ग्रांड उभार। ठीक, तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगी अब डॉल्फिन उभार इसको बोलते हैं। चैलेंजर आपका दक्षिण में हो जाता है। निम्न में से सिलिकामय ऊज यानी कि कौन सा जो है सिलिसियस ऊज है, तो इसमें टेरोपाड है, डायटम है, ग्लोबिजेरिना है, रेडियोलेरियन है। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा जो डायटम और रेडियोलेरियन है ये आपका सिलिसियस ऊज है। ठीक, तो यानी कि बी और डी विकल्प यहाँ पे राइट हो जाते हैं। और नेक्स्ट ऑप्शन देखिए 102 नंबर प्रश्न में गहले गहरे लैगून द्वारा मुख्य भूमि अथवा अंतर्देशीय तट से अलग थलग की गई शैल भित्ति या रीफ को क्या बोलते हैं, तो इसे क्या बोला जाता है, इसे बैरियर रीफ बोला जाता है। ठीक, जैसे आपका ग्रेट बैरियर रीफ ऐसे है तो ये तट से अलग है, छिन्न भिन्न है। ठीक, यही बोल रहा है यहाँ पे। तो इसमें आपका रोधिका प्रवाल भित्त हो जाएगा राइट आंसर। अगला यहाँ पे देखिए 103 नंबर इसमें दिया है लेब्राडोर जो है, तो लेब्राडोर ये उत्तरी अटलांटिक में है, ब्राज़ील आपका यहाँ पे दक्षिणी में है। तो इस आधार पे देखिए यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी का वन। इसमें देखिए सी में देखा जाए क्यूरेसियो, तो क्यूरेसियो आपका उत्तरी प्रशांत में हो जाता है, तो सी का टू यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा। निम्न में प्रशांत महासागर के गर्त कौन से हैं, तो क्यूराइल है, प्यूर्टोरिको और कर्माडेक है, टोंगा। अब देखिए प्यूर्टोरिको अभी जस्ट आपने देखा कि ये आपका अटलांटिक का गर्त है प्यूर्टोरिको, तो बी ऑप्शन यहाँ पे निकाल दीजिए जिसमें हो, यानी ये और ये दोनों हट जाएंगे। ठीक, सी में भी बी है, ये भी हट जाएगा, तो बचा कौन सा, बी, यानी सेकंड नंबर ए, सी और डी। तो ये एलिमिनेशन मेथड से भी आप इन प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं जो यदि आपको एक विकल्प आ रहा है तो। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों को किस और नाम से जाना जाता है, तो आप जानते हैं उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो है जो इक्वेटोरियल बेल्ट पे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट इन्हें बोला जाता है, इक्वेटोरियल फॉरेस्ट भी बोला जाता है, भूमध्यरेखीय वन भी बोला जाता है। ठीक, उसके बाद देखिए मानसून वनों को किस और नाम से जाना जाता है, तो मानसूनी वनों को क्या बोला जाता है, इन्हें ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट भी बोला जाता है, मानसूनी वनों को पर्णपाती वन भी बोला जाता है, आर्द्र पर्णपाती भी वन कहते हैं। ठीक, नेक्स्ट यहाँ पे आइए, कौन सा प्राथमिक प्रदूषक के अंतर्गत नहीं है, तो प्राइमरी जो पॉल्यूटेंट्स हैं उसमें कौन सा नहीं है, एयर पॉल्यूटेंट्स की बात की जा रही है वायु प्रदूषक में। ठीक, जो प्राइमरी वायु प्रदूषक है सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड, ये है जो है प्राइमरी वायु प्रदूषक हैं, जबकि पारा वायु का इसका नहीं बल्कि जल प्रदूषक के अंतर्गत आ जाएगा प्राइमरी में। ठीक, तो ये आपका सेकंड नंबर राइट हो जाएगा। अगला देखिए, वैश्विक तापमान वृद्धि में जो क्योटो प्रोटोकॉल संधि हुआ था वो कब जो है स्वीकार किया गया था? तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है जो एक्सेप्ट किया गया था, ये देखिए शुरुआत जो है इसका बानवे तिरानवे से ही हो जाता है, लेकिन जो एक्सेप्टेंस इसका हुआ था वो आपका सत्तानवे के आसपास हुआ था। ठीक, तो उन्नीस सौ सत्तानवे इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट आइए यहाँ पे 109 नंबर हम लोग देखते हैं। तो 109 नंबर दिया है कि खाद्य श्रृंखला पोषण स्तर फोर पे जो है कौन आता है? तो पोषण स्तर फोर में आप जानते हैं कि जो तृतीयक उपभोक्ता होंगे, टर्शियरी कंज्यूमर होंगे, वो इसमें आते हैं। नाइट्रोसोमोनास जो बैक्टीरिया है वो किसके परिवर्तन को प्रोत्साहित करता है? तो नाइट्रोसोमोनास जो बैक्टीरिया है ये अमोनिया को नाइट्रेट में बदलने की बात करता है। अब देखिए ये यहाँ पे थोड़ा सा गलत ये प्रश्न भी हो सकता है, क्योंकि जो नाइट्रोसोमोनास बैक्टीरिया है ये अमोनिया को नाइट्राइट में चेंज करता है। ठीक, और जो नाइट्रोबैक्टीरिया नाइट्रोबैक्टर है वो क्या करता है? नाइट्रोबैक्टर जो है नाइट्राइट को नाइट्रेट में करता है। ठीक, यानी अमोनिया से नाइट्राइट बनता है जो नाइट्रोसोमोनास बैक्टीरिया करता है। ठीक, नाइट्राइट जब ये बन जाएगा तो नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट करने का काम नाइट्रोबैक्टर करता है। ठीक, फिलहाल यहाँ पे जो विकल्प के अनुसार दे रखा है तो इसमें सी अमोनिया को नाइट्रेट लगाएंगे हम लोग। 111 नंबर में देखिए, भारत में पहली बार जल अधिनियम वर्ष कब घोषित हुआ था? जल अधिनियम जो है किस वर्ष लागू हुआ था? तो जल अधिनियम 1974 में ये जल वाटर एक्ट लाया गया था। तो यहाँ पे जो राइट हो जाएगा 1974 हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर यदि आप जाते हैं तो वनस्पति का कौन सा क्रम आपको देखना पड़ेगा? सबसे पहले आप इक्वेटोरियल बेल्ट पे होंगे तो क्या होगा, यहाँ पे उष्णकटिबंधीय वर्षावन देखेंगे। ठीक, जैसे ही ऊपर आएंगे आप तो यहाँ पे वनों की ये सततता कम होती जाएगी। हालांकि पश्चिम की तरफ यदि यहाँ से यात्रा कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको मरुस्थल भी देखने को मिलेंगे। तो यहाँ देखिए जो विकल्प के अनुसार देखा जाए तो मरुस्थली झाड़ियाँ हो गई और टुंड्रा दिया है। तो ये टुंड्रा जो है आपका जब आप ध्रुवों के पास पहुँचेंगे तो टुंड्रा और टैगा के पास, तो यहाँ पे जो सही क्रम है तो ये तो होगा नहीं क्योंकि टुंड्रा के बाद सवाना आएगा नहीं। ठीक, यहाँ पे राइट यही हो जाएगा। तीसरा देखिए, मरुस्थली झाड़ी के बाद उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होगा नहीं, भूमध्य सारे भूमध्य सागरी झाड़ियाँ हैं, फोर्थ ऑप्शन जो दिया है उसको देख लेते हैं।
भूमध्य सागरीय झाड़ियाँ दिया है, उसके बाद यहाँ पे दिया है मरुस्थली झाड़ियाँ, फिर टुंड्रा। तो भू, जब आप भूमध्य रेखा से, यहाँ पे प्रश्न जो है भूमध्य रेखा दिया है, तो भूमध्य रेखा पे आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होता है, तो इसलिए ये भी रॉन्ग हो, दो नंबर सही है। किसे बड़े शिकारों की भूमि कहा जाता है? तो ये आसान प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। <clears throat> तो इसमें सवाना को बोला जाता है। नेक्स्ट आइए, यूएनएफसीसी के साथ वर्ष किस वर्ष में जो है भारत इससे जुड़ा यूएनएफसीसी से? तो United Nations Framework Convention on Climate Change इसका फुल फॉर्म होता है। तो इससे कब ये जुड़ा है? इंडिया जो है 1992 में जुड़ा है। ओजोन परत क्षरण के लिए प्रतिचिंताओं के संबंध में तैयार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का प्रतिफल है जो कि आयोजित हुआ था। अब देखिए, जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से संबंधित ये ओजोन क्षरण को बचाने के लिए कन्वेंशन तैयार किया गया था, तो ये सात संशोधन इसमें हुए थे। फाइनली ये वियना के बाद जो है, वियना जो 1997 में हुआ था, 95 में हुआ था, उसके बाद 97 में मॉन्ट्रियल समझौता होता है जो 97 में होता है। इसी समय इसको फाइनल जो है इसका, इसको लागू कर लिया गया था। हालांकि जो पहला होता है हेलसिंकी में होता है, टोटल इसके सात होते हैं। फाइनली जो होता है वो आपका मॉन्ट्रियल होता है। तो किसका प्रतिफल यहाँ पे बोल रहा है, तो प्रतिफल किसका था? ये वियना वाले का था, ठीक। कोपेनहेगन में भी सम्मेलन हुआ, रियो डी जेनेरियो में हुआ, मॉन्ट्रियल वाला 97 में हुआ है। तो वियना जब सम्मेलन हुआ था तो वियना के बाद जो है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ये पूर्ण रूप से इसे अंगीकृत कर लिया गया था, मान लिया गया था। 116 में देखिए, निम्नलिखित जलवायु कारकों में से जिसका स्थलीय पारितंत्र पर सबसे कम प्रभाव पड़ता है वो क्या है? तो स्थलीय पारितंत्र पर सबसे कम प्रभाव किसका पड़ता है? तापमान परिवर्तन का पड़ता है, सूर्य के प्रकाश की स्थिति का पड़ता है, जल की उपलब्धता का भी पड़ता है, लेकिन पवन का बहुत कम प्रभाव यहाँ पे देखने को मिलता है पारितंत्रों में। मिलांकोविच चक्र मुख्य रूप से किसको प्रभावित करता है? तो मिलांकोविच चक्र जलवायु परिवर्तन, अपरदन चक्र, ओजोन क्षरण और जल जलीय चक्र। यहाँ पे देखिए सवीन सर ने जो वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराया चैनल पे आपको मिल जाएगा टोटल वीडियो सवीन सर का। तो जलवायु परिवर्तन के बारे में उन्होंने बताया था, ठीक। और यहाँ पे एक और आपको बता दिया जाए कि जो टेस्ट चल रहा है यदि आप उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। ये टेस्ट आपका जो है असिस्टेंट प्रोफेसर उत्तर प्रदेश में जो एग्ज़ाम होने वाला तीस अक्टूबर को, उसको फोकस करके यहाँ पे ये कराया जा रहा है। अब तक दो टेस्ट हो चुके हैं, ठीक। और इसमें आपका यूनिट वाइज भी है, कंबाइंड भी है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए लियोपोल्ड मैट्रिक्स दिया है, ये कि इसका संबंध किससे है? तो लियोपोल्ड मैट्रिक्स का संबंध जो है पर्यावरणीय प्रभाव मूल्यांकन से है। स्वस्थानीय संरक्षण के तहत निम्न में से कौन सा शामिल नहीं किया जाता है? तो स्वस्थानीय संरक्षण में कौन शामिल इसमें नहीं होगा? तो इसमें देखिए आपका जो हो जाएगा दिया विकल्प है कि राष्ट्रीय उद्यान है, वनस्पति उद्यान है, वन्य जीव अभ्यारण्य है, बायोस्फीयर रिजर्व है।
ठीक, तो उनके स्थान भी संरक्षण किसमें नहीं किया जाता है? वनस्पति उद्यान, वन्यजीव अभयारण्य। तो यहाँ पे आपका जो दिया गया है इन सीटू कंजर्वेशन, तो जो नेशनल पार्क हो गया, wild life sanctuary, bio biosphere reserve, ये आपके इन सीटू वाले हैं। जबकि बॉटेनिकल गार्डन जो होता है ये एक सीटू होता है। ठीक, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सेकंड नंबर। इन सीटू पूछा यानी जो वनस्पतियाँ या जीव जहाँ पे हैं उनका संरक्षण का किया जाए वहीं पे कर दिया जाए। ठीक, और जबकि यहाँ पे क्या दे रहा है कि बॉटेनिकल गार्डन में क्या किया जाता है कि जो बॉटेनिकल गार्डन बनाया जाता है वहाँ पे अलग अलग जगह से पौधे ला के वहाँ पे संरक्षित किए जाते हैं। 120 नंबर देखिए, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो प्रेरीज आपका कनाडा में है, सही है। अर्जेंटीना पंपास हो गया, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया हो गया। लानोज जो है न्यूजीलैंड में नहीं, बल्कि न्यूजीलैंड में क्या है, कैंटरबरी है। 121 में देखिए, पारिस्थितिक तंत्र में निवासियों को पोषित होने वाली अधिकतम संभाव्य संख्या क्या कही जाती है? तो पारितंत्र में अधिकतम संभाव्य संख्या जो वहाँ के लोगों को पोषित करे उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं कैरिंग कैपेसिटी। ठीक, क्षमता उसकी होती है, वहन क्षमता, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। 121 नंबर में देखिए, अम्ल वर्षा में जल के अतिरिक्त जो रासायनिक यौगिक होता है वो कौन सा होता है? तो अम्ल वर्षा में जो रासायन जल के अतिरिक्त जो रासायनिक यौगिक होते हैं वो यहाँ पे नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होते हैं। ठीक, हालाँकि सल्फ्यूरिक अम्ल भी उसमें पाया जाता है क्योंकि SO2 और यानी सल्फ्यूरिक सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रिक ऑक्साइड इन दोनों की वजह से ही ये आपका यहाँ पे बनता है। तो सल्फर और सल्फ्यूरिक अम्ल और ये आपका नाइट्रिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ये होने चाहिए यहाँ पे। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, चूँकि ये प्रीवियस ईयर में एक बार पूछा गया तो वहाँ पे नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है विकल्प वहाँ पे राइट किया है। आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो वहाँ पे मिल जाएगा आपको। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए दिया है कि सांस्कृतिक मानचित्र का उदाहरण कौन सा नहीं है, और किसी भी प्रश्न में कहीं कोई त्रुटियाँ आपको लगे तो आप निश्चित तौर पे कमेंट करिएगा, तो वहाँ पे उसको जो है करेक्ट कर दिया जाएगा और कमेंट में इसको पिन कर दिया जाएगा। या नेक्स्ट जो पार्ट रहेगा तो उसमें हम लोग पहले जो गलतियाँ रहेंगी उसको चर्चा कर लिया जाएगा, क्योंकि गलतियाँ सबसे होती ही हैं। यहाँ हम देखिए रिलीफ मैप है, पॉलिटिकल मैप है, पॉपुलेशन है, ट्रांसपोर्टेशन, तो कौन सा उदाहरण नहीं है, ये सभी इसके एग्जाम्पल हैं, जबकि रिलीफ मैप जो है ये फिजिकल फीचर में आ जाता है। ठीक, तो यहाँ देखिए भूमि पर एक दूरी तीन फरलांग उन्यासी गज दो फीट एवं सात इंच मापी गई है, इसकी समतुल्य प्रतिनिधि भिन्न क्या होगी? तो इसको मैंने सॉल्व नहीं किया है, ये आप लोग देख लीजिएगा। ठीक, क्योंकि इसको सॉल्व करने में थोड़ा समय लगेगा इसलिए इसको सॉल्व नहीं किया गया है। 124 इसी, इसी तरह का एक और प्रश्न उसको भी छोड़ दिया गया है।
ओजोन क्षरण का मुख्य कारण क्या है? तो सीएफसी जो है ओजोन क्षरण का ये मेन रीजन होता है। एक पारितंत्र से संबंधित निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है? एक यह एक क्या है? सुसंरचित कार्यात्मक इकाई, संपूर्ण जैवमंडल एक पारितंत्र है, उसका एक स्थानिक घटक है, यह एक क्लोज्ड सिस्टम है। ठीक, तो इसमें जो सही नहीं है तो संपूर्ण जैवमंडल एक पारितंत्र है, तो पूरा जैवमंडल एक अकेला पारितंत्र नहीं बल्कि इसमें अलग-अलग पारितंत्र के ये प्रकार हैं। तो जो सही कथन नहीं है यहाँ पे आपका 126 में हो सकता है। तो इसमें जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा संपूर्ण जो जैवमंडल है वो एक पारितंत्र नहीं है। नेक्स्ट है 127 में दिया है, तो यहाँ पे देखिए ये 127 से देशांतरी यामोत्तर विषुवतीय वृत्त को संपूर्ण कर काटते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया है कि सभी देशांतरी यामोत्तरों की लंबाई समान होती है। देशांतरी यामोत्तर वृत्ताकार होते हैं जो ध्रुवों पर एक बिंदु पर मिलते हैं। जीरो डिग्री देशांतर को ये देशांतरी यामोत्तर को प्रधान यामोत्तर स्वीकार करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ, तो ये सही है। इसमें जो आपका गलत लग रहा है वो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो दिया है कि लक्सोड्रम, लक्सोड्रोम क्या है? तो लक्सोड्रोम ये आपका मालवीय प्रक्षेप पर खींची गई सीधी रेखा जो एक दिक्मान वाले दो बिंदुओं को जोड़ती है। ठीक, तो इसमें 128 में ए विकल्प हो जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए एक सौ उनतीस नंबर है, इसको भी सॉल्व नहीं किया गया, ये आप लोग देख लीजिएगा या नेक्स्ट वाले वीडियो में इसको सॉल्व करके इसका बता दिया जाएगा डिटेल। उसके बाद देखिए यहाँ पे दे रखा है 130 नंबर में जो प्रश्नों का स्तर चूँकि काफ़ी ढंग का यहाँ पे रहा, जो फर्स्ट पेपर था अभी सेकंड पेपर सॉल्व करने के लिए रहा है तो उसको भी सॉल्व कर दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए कि दिया है कौन सा असत्य कथन है, इसमें जो आपका है <clears throat> तो यहाँ पे दे रखा है कि किसी स्थान पर अक्षांश उस स्थान की वह कोणीय दूरी है जो विषुवत वृत्त के उत्तर या दक्षिण उस स्थान के यामोत्तर पर पृथ्वी के केंद्र में मापी जाती है, ये सही है, ये भी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। उसके बाद यहाँ पे देखिए विषुवत वृत्त सहित अक्षांश समानांतर की कुल संख्या, देखिए अक्षांश समानांतर यानी जो रेखा होती है वो 179 है, जबकि अक्षांशों की संख्या 181 है। तो इसमें उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में प्रत्येक में अक्षांश समानांतरों की संख्या 90 है, 90 नहीं बल्कि क्या है यहाँ पे 89 ऊपर है, 89 नीचे है, बीच वाला एक होता है। ठीक, तो ये आपका जो है फोर नंबर यहाँ पे गलत कथन है, नब्बे नहीं है। समानांतर बोल रहा है ना, ठीक, समांतरों की संख्या केवल अक्षांश देता तब आपका यहाँ पे हो जाता। भारत में तैयार किए जाने वाले स्थलाकृतिक मानचित्रों की श्रृंख मानचित्रों की श्रृंखलाओं की संख्या कितनी है? तो दो टोपोग्राफिकल मैप यहाँ पे प्रिपेयर्ड किए जाते हैं इंडिया में। तो इसमें ए वाला हो जाएगा आइसोहेल के स्तर को, तो आइसोहेल क्या करता है? आइसोहेल जो है ये इक्वल सनशाइन को प्रेजेंट करता है। ठीक, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए दिया है कि कथन जो यथाकृतिक प्रक्षेप के संबंध में सही है, तो यहाँ पे देखिए दिया है कि कौन सा आर्थोमॉर्फिक प्रोजेक्शन के बारे में सत्य है। तो आर्थोमॉर्फिक प्रोजेक्शन के बारे में जो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाता है वह है कि यहाँ पे देखिए इस प्रक्षेप में मापने की शुद्धता बनाए रखी जाती है, राइट है ये। इस प्रक्षेप में सभी बिंदुओं की दिशाओं को सही सही दर्शाया जाता है, ये नहीं है, ये सही सही यहाँ पे इस संबंध में कौन सा सही है। यहाँ पे देखिए ये आपका इस प्रक्षेप में मापने की शुद्धता बनाए रखी जाती है, ये आपका यहाँ पे रंग हो जाता है क्योंकि इसमें मापने की शुद्धता यहाँ पे नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे देखिए बिंदुओं को सही से यहाँ पे जो दर्शाया गया है। तो उसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट दे रखा है कि इस प्रक्षेप में विभिन्न क्षेत्रों की आकृति को सही से चित्रित किया जाता है क्षेत्र की शुद्धता की उपेक्षा करते हुए, तो ये भी यहाँ पे नहीं होता, ये भी नहीं होता है। और इस प्रक्षेप को समदूरस्थ प्रक्षेप की कहा जाता है, इसे समदूरस्थ प्रक्षेप नहीं समक्षेत्र में लाया जाता है। तो इसमें जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा कि इस प्रक्षेप में सभी बिंदुओं की दिशाओं को सही से दर्शाया जाता है और सही पूछा है इसमें। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए 134 में समक्षेत्र बेलनाकार प्रक्षेप के संबंध में कौन सा गलत है, यानी कौन सा सही नहीं है। तो इसमें इस प्रक्षेप में मापनी केवल 45 डिग्री अक्षांशीय समानांतर के समांतर के पास ही सही होती है, तो ऐसा नहीं है। ठीक, तो यही आपका यहाँ पे रंग हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि वर्णमात्री में सममान रेखा मानचित्रों में आधारभूत अंतर क्या होता है। वर्णमात्री मानचित्र और सम्मान जो आइसोप्लेथ और कोरोप्लेथ में यहाँ पे एक प्रकार से आप समझ सकते हैं कि इसके अंतर की बात चल रही है कि आइसोप्लेथ और कोरोप्लेथ में अंतर कौन सा यहाँ पे है। तो इसमें जो दे रखा है कि वर्णमात्री मानचित्र प्रशासनिक इकाइयों के आधार पर बनाए जाते हैं, जबकि सममान रेखा मानचित्र प्राकृतिक इकाइयों के। तो महत्वपूर्ण जो आधारभूत अंतर है वो आपका यही है। ठीक, सेकंड नंबर 136 में देखिए यहाँ पर दिया है कि सबसे बड़ी मापनी से शुरू करते हुए अवरोही क्रम में मापनी के आधार का पर सही अनुक्रम देखिए। देखिए हायर में अभी जो पहला टेस्ट हुआ था उसमें हमने आपको बताया था कि मापनी में जो सबसे बड़ी मापनी के अंतर्गत आएगा वो आपका कौन सा हो जाता है, कैडेस्ट्रल मैप हो गया। ठीक, तो यहाँ पे कैडेस्ट्रल मैप है, टोपोग्राफिकल है, उसके बाद एटलस है, तो इसमें राइट आंसर आपका सेकंड नंबर हो जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए दिया गया है जो नेक्स्ट यहाँ पे दिया है कि स्टैंडिंग गियर स्टैंडिंग गियर जो विधि है इसका उपयोग की बात चल रही है, तो इसमें राइट आंसर प्रयोग किया स्टैंडिंग गियर ने। तो ये जो सही विकल्प यहाँ पे हो जाएगा कि ये नगरीय जनसंख्या को गोले एवं ग्रामीण जनसंख्या को बिंदुओं द्वारा दर्शाने के लिए स्टैंडिंग गियर का उपयोग किया गया। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है कि सुदूर संवेदन तकनीक में प्रयुक्त यह उपकरण जो विद्युत चुम्बकीय विकिरण ऊर्जा को एकत्रित कर उन्हें संकेतक में बदलकर उपयुक्त आकारों में प्रस्तुत करते हैं, जिन्हें कि अन्वेषण लक्ष्यों के विषय से सूचना प्राप्त करते हैं, तो उन्हें क्या बोला जाता है? तो जो विषयों की सूचना संबंधी ये जानकारी प्राप्त करते हैं उन्हें बोला जाता है सेंसर। ठीक, रिमोट सेंसिंग में सेंसर होते हैं, रडार नहीं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए 139 में देखिए एक क्लाइमोग्राफ मासिक आंकड़ा की सहायता से बनाया जाता है, वार्षिक सापेक्षिक आर्द्रता के आर्द्र बल्ब तापमान के। तो क्लाइमोग्राफ को कैसे बनाया जाता है? तो क्लाइमोग्राफ का जो निर्माण होगा वो आपका सापेक्षिक आर्द्रता और आर्द्र बल्ब के तापमान, इसमें राइट आंसर बी और सी हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए 140 में मानचित्र प्रक्षेप पर ध्रुव को नहीं दिखाया जाता है, तो किस वाले में ध्रुव को नहीं दिखाया जाता है? तो ये जो मार्केटर मर्केटर प्रक्षेप है, तो मर्केटर प्रक्षेप में ध्रुवों को नहीं दिखाया जाता है, जबकि अन्य में दिखाया जाता है। नेक्स्ट आइए 141 संकेताक्षर में दिए गए निम्नलिखित में कौन सा कोड जो है लैंडस्केप मॉडल को सही से निरूपित करता है? तो लैंडस्केप मॉडल को जो सही से निरूपित करता है वो आपका कौन सा इसमें है? डेम निरूपित करता है, ये करता नहीं, ये भी नहीं करता है, डी टी एम ये करता है। तो राइट आंसर इसमें आपका थर्ड हो जाएगा। और अगला देखिए जी I S की प्रक्रिया है निम्न में से कौन सा? तो जी I S क्या करता है? इमेज डिस डिस्प्लेइंग या कंट्रास्ट स्ट्रेचिंग, मैप ओवरलेइंग या मैप डिजाइनिंग। तो जी I S से हम लोग क्या करते हैं, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम इसका है, तो इसके द्वारा हम लोग सूचना प्राप्त करते हैं। अब यहाँ पे जो दे रखा है आपका, तो इससे जो है मैप की जो सूचना प्राप्त होगी जी I S से, उससे हम लोग क्या करते हैं, मैप की डिजाइनिंग करते हैं, मैपिंग करते हैं। ठीक, उसके बाद है व्यापक रूप में प्रयुक्त सक्रिय रिमोट सेंसिंग तंत्र में शामिल है। तो एक्टिव रिमोट सेंसिंग सिस्टम में कौन सा इंक्लूड है? तो इसी में आपका आ जाता है सोनार जो है रिमोट सेंसिंग में नहीं बल्कि जहाज़ों में, जब आप जानते हैं कि समुद्र में जो जहाज़ हैं वो इसका उपयोग करते हैं सोनार का। राडार और लिडार, इन दोनों का प्रयुक्त कहाँ पे प्रयोग किया जाता है? ये आपका रिमोट सेंसिंग सिस्टम में होता है। तो ए और बी यहाँ पे राइट हो जाते हैं। 144 में देखिए इसमें दिया है जीआईएस के लिए प्रयुक्त होता है कौन सा? अब देखिए फुल फॉर्म भी ये दे दिया है, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो इसमें 144 का जो राइट आंसर हो जाएगा इसमें देखिए जोग्राफिकल इमेजिंग सिस्टम दिया है, जोग्राफिकल इंटरनेशनल सिस्टम है, ग्लोबल इंफॉर्मेशन सिस्टम, इनमें से कोई नहीं। इसका होता है जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है, इसमें फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। जीआईएस के इंपॉर्टेंट पार्ट के अंत, पार्ट के अंतर्गत कौन शामिल नहीं होते महत्वपूर्ण घटक में? प्रोसेस, डाटा, पॉपुलेशन, सॉफ्टवेयर। ठीक, तो इसमें जो आपका होता है जीआईएस में जो शामिल किया जाता है, तो इसमें आपका प्रोसेस है, डाटा है, पॉपुलेशन है और सॉफ्टवेयर है, तो कौन सा सम्मिलित नहीं होता है? तो जीआईएस में पॉपुलेशन को I think सम्मिलित नहीं किया जाता है। ठीक, यहाँ पे जनसंख्या और प्रोसेस, इन दोनों में थोड़ा ये कन्फ्यूजन है, इसको आप देख लीजिएगा एक बार। ठीक, मैं भी एक बार और रीचेक करके इसका आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में डिटेल मिल जाएगा, क्योंकि इन दोनों को यहाँ पे हमने जीआईएस के अंतर्गत जो कराया है तो उसमें प्रोसेस को तो शामिल किया गया है, तो पॉपुलेशन नहीं है, लेकिन पॉपुलेशन सैम्पलिंग के लिए यूज होता है उसमें। तो फ़िलहाल यहाँ पे जो ज़्यादा सही है उसके अकॉर्डिंग आप लगाएंगे प्रोसेस, सॉरी प्रोसीजर। ठीक, इसको भी आप लोग रीचेक कर लीजिएगा, ये डाउट वाले क्वेश्चन में रख लीजिएगा। 145 के बाद 146 देखते हैं, भूभाग के लक्षणों का सुदूर संवेदन अधिकांशतः किस पर आधारित होता है? यानी जो रिमोट सेंसिंग है इसमें टेरेन कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की जा रही है, तो ये किस पे डिपेंड होता है? तो ये आपका देखिए दिया है कि भूगर्भिक लक्षणों पे, उसके बाद दिया है इसमें आपका 146 में जो हो जाएगा कि ये आपका टेरेन एनालिसिस किस पे अधिकांशतः जो है किस पर आधारित होता है, तो भूभागीय लक्षणों के विसरित प्रवर्तक पे। तो ये आपका जो रहता है यहाँ पे उत्सर्जक गुणधर्म पे, यानी कि फोर्थ नंबर यहाँ पे हो जाएगा। ये भी आप लोग एक बार रीचेक कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जैक्ट जो है देखिए जिस भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट है मैंने उसको बता दिया है, और जहाँ पे आप लोगों को लगे कि ये राइट नहीं है तो आप लोग कमेंट करिएगा। अगला देखिए दृश्य प्रकाश तरंग, दृश्य प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो कितना होता है, ये देखिए आपका रिपीटेड है, पॉइंट फोर से लेके पॉइंट सेवन यूजीसी का मैक्सिमम रिपीटेड इसमें है। जीआईएस का सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है, तो जीआईएस का सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है, जो देखिए आर्क व्यू है, I L W I S है, मैप इन्फो, ऑटो कैड जो है इसका नहीं है। अगला है रिमोट सेंसिंग, एक रिमोट सेंसिंग डिटेक्टर को की संवेदनशीलता जो इसके सिग्नल सामर्थ्य को धरातल से परावर्तित या उत्सर्जित विकिरण प्रवाह के अनुसार विभेदित करता है।
उसे किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन। ये चार टाइप के रिजोल्यूशन स्पेक्ट्रल है, रेडियोमेट्रिक, स्पेशियल और टेम्पोरल है। ठीक, ये रिमोट सेंसिंग के टाइप्स में है जो इसके रिजोल्यूशन की बात करता है। तो ये रेडियोमेट्रिक विभेदन हो जाएगा। यदि किसी इमेज का रेडियोमेट्रिक विभेदन सिक्स बिट है तो इसका जो ग्रे वैल्यू होगा वो कितना होगा? तो इसका जो ग्रे वैल्यू हो जाएगा वो सिक्सटी फोर के आसपास होता है। ठीक, तो इसमें जो आपका हो जाएगा राइट आंसर फोर्थ हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस वीडियो में इतना ही हम लोग देखेंगे। किसी प्रश्न पे कोई इशू हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, और यदि आप टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। ठीक, तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.